रोज रात को मेरे घर पर औरतें रोती हुई आती और मेरा देवर उसे अपने कमरे में लेकर चला जाता और रात भर बंद कमरे से औरतों की चीखने की आवाज़ आती और सुबह को वह औरत खुशी खुशी अपने घर चली जाती। सुबह को जब मैं देवर का कमरा साफ करने जाती तो मुझे उसके कमरे से एक अधजली मोमबत्ती और एक कटोरा घी मिलता। राज जानने के लिए एक रात मैं अपने देवर के कमरे में जाकर छुप गई और जो देखा मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मेरा नाम नमिता है। मैं एक ऐसे गांव की लड़की हूँ जहाँ लड़के फौज में भर्ती होते हैं और देश की सेवा करते हैं और औरतें तन्हा रह जाती थी। मेरे पापा भी फौज में थे, पर जंग में उनकी जान चली गई थी। बहुत ही मुश्किलों के साथ मेरी माँ ने मुझे बड़ा किया और मेरी शादी करवा दी। मेरे पति भी फौज में हैं और शादी के पंद्रह दिन के अंदर ही वह अपनी ड्यूटी में वापस चले गए और मैं अपने देवर सुरेश के साथ रह गई अपने गांव के घर में। मेरा देवर मेरे ही उम्र का था और वह अक्सर भाभी भाभी करके मुझसे बात करता था। जल्दी ही उसने मेरे अंदर का अकेलेपन को भांप लिया। मेरे पति ने मेरे देवर से कहा था कि तुम भी फौज में भर्ती हो जाओ, पर मेरा देवर न जाने क्या काम करता था कि मेरे हाथों में पैसे थमा देता था, पर दिन भर घर पर ही रहता और वह मेरे पीछे पीछे घूमता रहता था। जब भी मैं किचन में खाना बनाती थी तो वह मेरे पास आ जाता और मेरी मदद करने लगता। देवर के साथ यूं रहने में मुझे एक अजीब सी फीलिंग महसूस होती थी। एक रात को मैं सोने गई तो अचानक ही मुझे किसी औरत की रोने की आवाज़ आई और मेरी नींद खुल गई। मैंने अपनी खिड़की से देखा तो एक औरत रोती हुई हमारे घर के अंदर आने लगी थी। मुझे यह देखकर बहुत ही हैरत हुई तो मैं बाहर निकलने लगी कि तभी मेरा देवर उसके पास आ गया और वह उस रोती हुई औरत को लेकर अपने कमरे में चला गया। मुझे यह बात बहुत ही अजीब सी लगी। वह औरत करीब चौंतीस साल की होगी और मेरे देवर से उम्र में काफ़ी बड़ी थी। आखिर यह औरत है कौन और क्यों रो रही थी और मेरे देवर के साथ कमरे में क्यों चली गई? मेरे तो जैसे रातों की नींद उड़ गई थी और मैं यही सोच सोच कर पागल हो रही थी कि आखिर यह सब माजरा क्या है। मैं रात को बहुत ही गहरी नींद में सोती जाती हूँ। आज पहली बार ऐसा हुआ कि रात में मेरी नींद खुली और यह नज़ारा देखने को मिला। देवर ने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर रखा था और कमरे के अंदर से उस औरत की चीखने की आवाज़ आ रही थी। आवाज़ इतनी अजीब सी थी कि मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था कि आखिर कमरे में मेरा देवर उस औरत के साथ क्या कर रहा है, कहीं कुछ ऊंच नीच ना हो जाए। न जाने मेरे देवर ने क्या पढ़ाई कर रखी थी, क्योंकि शादी के बाद कभी-कभी वह दिन में कॉलेज चला जाया करता था जो कि शहर में है, और कभी-कभी मैंने उसे कोई काम करते हुए नहीं देखा था। मैं अपने कमरे में आकर सो गई थी, पर रात को जब भी मेरी नींद खुलती तो मुझे उस औरत के चीखने की आवाज़ आती थी और मैं डर के मारे पसीने पसीने हो जाती थी। मैं सुबह देर से उठती थी जब मैं नौ बजे सुबह उठी तो देखा देवर का दरवाज़ा खुला हुआ है और कमरे के अंदर कोई भी नहीं था। मुझे लगा कहीं मुझे कोई भ्रम तो नहीं हो गया, पर मैं कल यह सब कुछ अपनी आंखों से देखा था, ये सपना तो नहीं हो सकता। मैं देवर के कमरे में सफाई करने लगी और कमरे के अंदर से मुझे एक अधजली मोमबत्ती और घी का कटोरा मिला। यह सारा सामान बहुत ही हैरत में डालने वाला था। मैंने अपने घर का सारा काम निपटा लिया था, पर मेरा देवर घर पर नहीं था और ना ही वह औरत दिखी थी। ना जाने रात में ऐसा क्या हुआ होगा। मैं दिन भर यही सोच सोच के परेशान होती रही। शाम को मेरा देवर घर पर आया। रात में होने वाली घटना के बारे में उसने मुझे कुछ भी नहीं कहा और मैंने भी उससे पूछना ठीक नहीं समझा, क्योंकि मैं खुद ब खुद अपने आप पता लगाना चाहती थी। रात में खाना खाने के बाद हम अपने अपने कमरे में सो गए थे, लेकिन अचानक एक औरत की रोने की आवाज़ से मेरी नींद खुल गई। मैंने ड्राइंग रूम में झांक कर देखा, एक औरत सोफे में बैठकर रो रही थी और मेरा देवर उसके पास बैठा हुआ उसके सिर के बालों में हाथ फेर रहा था। फिर उसका हाथ पकड़ा और अपने कमरे में लेकर चला गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि यह सब हो क्या रहा है। मैं अपने पति से भी यह सारी बातें नहीं कर सकती थी, क्योंकि इतनी दूर से खामखा परेशान हो जाते। आज जो लड़की आई थी वो बहुत ही कम उम्र की थी और शादीशुदा थी। न जाने उसे ऐसा क्या दुख होगा कि वह इतनी रो रही थी और आखिर मेरे देवर उसे बहला फुसला के अपने साथ रात गुजारने के लिए कैसे लेकर आ गया। फिर से रात में मुझे अजीबोगरीब आवाज़ आने लगी थी और जब सुबह हुआ तो आज मैं जल्दी उठ गई थी और मुझे वह लड़की नज़र आई और वह आज रो नहीं रही थी, बल्कि बहुत खुशी खुशी नाचते हुए घर के बाहर निकल कर चली गई। और उसके बाद मेरा देवर भी घर से बाहर निकल कर कहीं चला गया था। जब मैं अपने देवर के कमरे में सफाई करने गई तो आज भी मुझे एक मोमबत्ती नज़र आई थी जो आधी जली हुई थी और साथ ही देसी घी का कटोरा। मेरे यह समझ नहीं आ रहा था कि मेरे देवर मोमबत्ती और देसी घी के कटोरे से क्या करता है और वह लड़की रात भर आवाज़ क्यों निकालती है, पर सुबह तो काफ़ी खुशी खुशी घर जा रही थी। आखिर क्या चक्कर चल रहा है, यह सोच सोच कर मैं वक्त काट रही थी। आज मेरे पति ने मुझे कॉल किया तो मेरा ध्यान काफ़ी भटका हुआ था। वह मुझे बार बार पूछने लगे कि घर में सब ठीक तो है ना, आखिर बात क्या है। पर मैं अपनी परेशानी बताकर उनको परेशान नहीं करना चाहती थी। आज मेरा देवर लंच के वक्त आ गया और मेरे हाथों में पैसे थमा दिया। मुझसे खाना मांगने लगा था। उसने कहा, भाभी आप कमाल की खूबसूरत लग रही हो। उसकी बात सुनकर मेरे दिल में एक अजीब सी हलचल होने लगी थी और खाना खाकर उसे आज खाना इतना अच्छा लगा कि उसने अचानक ही मुझे पकड़कर मेरे माथे को चूम लिया। कहा, भाभी मुझे पता है भैया नहीं है और आप काफ़ी अकेलापन महसूस करती है, लेकिन आपको अगर कभी भी अकेलापन महसूस हो तो आप मुझे बताना। उसकी यह बातें सुनकर तो मैं गहरी सोच में डूब गई थी।
आखिर मेरा देवर मुझसे चाहता क्या है? मेरा देवर अक्सर ही मुझसे ऐसी बातें करता था जिससे मैं अपने पति की कमी भूल जाती थी और हर वक्त वह मेरे अंदर एक नया जोश भर देता था। मैंने यह भी नोटिस किया था कि जब भी मैं अपने देवर के साथ बात करती थी तो उसके बाद जब भी मैं कमरे में आ जाती, अंदर ही अंदर बहुत मुस्कुराती और खुश रहती थी। मैं अपने पति की कमी भी महसूस नहीं करती थी। हमारे गाँव में ऐसी बहुत सारी औरतें हैं जिनके पति आर्मी में काम करते हैं। उनमें से ज़्यादातर औरत अकेलापन महसूस करती है क्योंकि घर की सारी जिम्मेदारी औरत को ही उठानी पड़ती है और पति से इतना दूर रहना पड़ता है। साथ ही हर वक्त यह डर लगा रहता है कि पति को कुछ हो न जाए। जो विधवा हो जाती है वह तो गम के सागर में डूब जाती है। जब मैं बारह साल की थी तो मेरे पिता की मौत हो गई थी। मेरे पिता मेरे माँ और हम दोनों भाई बहनों को छोड़कर चले गए और उसके बाद मैंने अपनी माँ को हमेशा ही अकेला पाया। भले ही माँ अपनी ज़िंदगी दोनों बच्चों को बड़ा करने में लगा दिया था, पर रात के वक्त तन्हा रह जाती थी और एक साथी की कमी हर वक्त उनकी ज़िंदगी में रह गई थी। उनके चेहरे से जैसे मानो रौनक ही ख़त्म हो गई थी और एक विधवा की ज़िंदगी जीने के लिए वह मजबूर हो गई थी। हमारे गाँव में विधवा औरतें दूसरी शादी नहीं करती है क्योंकि उससे लोग उन्हें भला बुरा कहते हैं। इसीलिए जो भी औरत विधवा हो जाती है वह बाकी की ज़िंदगी अकेलेपन में ही काट देती है। मेरे घर का यह सिलसिला चलता रहा और हर रात कोई ना कोई औरत रोती हुई हमारे घर पर आती और ना जाने मेरा देवर देसी घी और मोमबत्ती से उसके साथ ऐसा क्या करता कि रात भर वह चीखती रहती और सुबह उठकर वह खुशी से मुस्कुराती हुई और नाचती हुई अपने घर चली जाती थी। ऐसा लगता है दुख उसके चेहरे से कोसों दूर भाग गया है। एक दिन मैं बाजार गई हुई थी और वहाँ मुझे एक औरत मिली जो कि मेरे देवर के साथ एक रात गुजार चुकी थी। उसको देखते ही मैं पहचान गई। उस औरत ने मुझे नहीं देखा था। मैंने सोचा क्यों ना इस औरत का पीछा किया जाए तो पता चल जाएगा कि माजरा क्या है। फिर क्या था, मैं उसका पीछा करने लगी। बाजार में उसे एक और औरत मिली जो कि काफ़ी दुखी और परेशान नजर आ रही थी। तभी उसने एक ऐसी बात कही जिसे सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उसने कहा, तुम सुरेश के घर चली जाओ और उसके साथ एक रात गुजारो तो तुम्हारे सारे गम दूर हो जाएंगे, जैसे उसने मेरे गम को दूर किया है। अब मैं यही सोचने लगी थी कि मेरा देवर आखिर औरतों के साथ ऐसा क्या करता है कि उसका गम दूर हो जाता है। उसी रात को काफ़ी तेज बारिश हो रही थी और बाजार में मैंने जो दुखी औरत देखी थी बारिश में भीगती हुई हमारे घर का दरवाज़ा खटखटा रही थी और मेरा देवर दरवाज़ा खोलकर उसकी तरफ देखता ही रह गया। उसने उसे अंदर बुला लिया था और कहा था कि तुम बहुत ही कमाल की खूबसूरत लग रही हो, तुम्हारे कपड़े गीले हो गए हैं, इन्हें पहले उतार दो नहीं तो घर गीला हो जाएगा। वह औरत सुरेश को अजीब निगाहों से देख रही थी। तभी मेरा देवर एक बड़ा सा टावल लेकर आ गया और उसके कपड़े उतारने लगा।
उसके बाद उस औरत ने टावल लपेट लिया। यह सारा नज़ारा देखकर मेरी साँसें तेज हो गई। आखिर यह औरत मेरे देवर के सामने कपड़ा कैसे उतार दिए। मैं भी अपने पति के बिना पूरे दो महीने से अंदर ही अंदर तड़प रही थी और यह सब देखकर तो मेरे अंदर हलचल मच चुकी थी। अचानक मेरे देवर की नज़र मुझ पर पड़ गई। उसने देख लिया कि मैंने सब कुछ देख लिया है। उस औरत को अपने कमरे में लेकर चला गया। मुझे बहुत ही बुरा लगने लगा कि देवर ने मुझे देख लिया है। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। शर्म से मैं पानी पानी हो रही थी। मैंने देखा हमारा फ्लोर उस औरत के गीले कपड़ों से गीला हो गया था, तो मैं रसोई से कपड़ा लेकर वहाँ सफाई करने के बारे में सोची। जैसे मैं रसोई की ओर जाने लगी तो देखा देवर का दरवाज़ा आज हल्का सा खुला हुआ है। वैसे तो रोज देवर अपना कमरा बंद करके रखता है, आज उसने अपना दरवाज़ा बंद नहीं किया था। शायद वो यही चाहता है कि मैं देखूं कि वह औरत के साथ अपने कमरे में क्या करता है। पर उसने ऐसा क्यों किया होगा? वह क्यों चाहता होगा कि मैं आज सब कुछ देख लूं जो कुछ भी वो बंद कमरे के अंदर करता है। पर मेरा आज बहुत ज़्यादा मन करने लगा कि मैं देखूं और अपने जज्बातों को आज रोक नहीं पा रही थी। न जाने किस रस में डूबती चली जा रही थी। मैं कमरे के अंदर झांक कर देखने लगी थी और मेरा देवर यह बात नोटिस कर चुका था और मुझे देखकर एक मुस्कान भी दे दिया था। लेकिन अचानक उसने कमरे की लाइट बंद कर दी और मोमबत्ती जला दी थी और फिर उसके बाद मैंने जो कुछ भी देखा मैं डर के मारे थर-थर कांपने लगी थी। मेरी हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी थी। मैं पूरी रात वहीं खड़ी रही और कमरे का नज़ारा देखती रही। मेरा देवर ऐसा काम कैसे कर सकता है। सुबह हुई तो वह औरत खुशी-खुशी कपड़े पहनकर घर से बाहर निकलकर चली गई और जब मैं अपने देवर के कमरे में गई तो मेरा देवर वहीं पर चादर ओढ़े सो रहा था। लेकिन मेरे आने की आवाज़ सुनकर वह उठ गया और जल्दी से उठकर अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। अब मैं और मेरा देवर कमरे के अंदर बंद हो गए थे। मेरा चेहरा बिल्कुल लाल हो चुका था। मेरा देवर मेरे पास आया और कहा कि आपके पति ना होने की कमी मैं पूरी कर दूंगा, जैसे मैं दूसरी औरतों की कमी पूरी करता हूँ। और मैं रात के ख्यालों में खो गई जो मैंने देखा था। मेरे देवर ने कमरे के अंदर मोमबत्ती जला ली थी और उसके बाद उस औरत के करीब आकर कहा कि अब मैं तुम्हारा हर दुख दूर कर दूंगा और डिप्रेशन का इलाज करूंगा। एक कुर्सी में उस औरत को बैठा दिया था और कहा था कि तुम मोमबत्ती की ओर देखते रहो। और उसके बाद मेरे देवर ने अपना कपड़े उतार कर अपने बदन में घी लगाने लगा। वह औरत जो कि टावल ओढ़े बैठी थी उसने उसे टावल हटाने को कह दिया था और घी का कटोरा देकर देवर ने उसे घी लगाने को कहा। जब दोनों ने अपने अपने ऊपर घी लगा लिया था तब मेरे देवर ने एक ऐसी बात कही थी जिसे सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। कहा कि मोमबत्ती के तीन चक्कर लगाकर अपने सारे दुख को भूल जाओ, फिर हमें एक दूसरे के शरीर का लगा घी चाट कर साफ करना होगा। और उसके बाद वह दोनों यही काम करते रहे थे।
मेरा देवर औरतों के साथ हर रात यह सब काम करता है ताकि वह डिप्रेशन से बाहर आ सके और जो औरत अकेली और तन्हा होती है देवर का साथ देती है और खुशी खुशी सुबह को देवर को ढेर सारे पैसे देकर चली जाती है। अचानक मेरा देवर मेरे पास आया और कहा कि भाभी, आज रात आप मेरे कमरे में आ जाना और आपका सब दुख मैं दूर कर दूंगा। उसकी बातें सुनकर मैं बिल्कुल कांपने लगी थी और मेरा देवर मेरे बिल्कुल करीब आ गया और मुझे अपनी बाहों में ले लिया। मेरी सांस बहुत तेज हो चुकी थी। मैं यह सब नहीं करना चाहती थी, पर मेरे देवर के अंदर जरूर कोई सम्मोहन करने की शक्ति है जिससे वह औरत को अपने बस में कर लेता है। रात को मैंने अपने देवर से पूछा कि तुम यह सब काम क्यों करते हो, तो उसने अपनी ज़िंदगी की कहानी बताई। उसके पापा और चाचा भी फौज में थे और महीनों बाहर रहते थे और उसकी मम्मी और चाची तन्हा ज़िंदगी गुजारती थी और अपने पति के इंतज़ार में बैठी रहती थी। दिन भर तो वह हमें बड़ा करने में ही लगी हुई थी, पर जैसे ही रात होती वह अकेली और बेसहारा रह जाती थी। जब मैं दस साल का हुआ तो मेरे चाचा जी की मौत हो गई और मेरी चाची अकेली और तन्हा रह गई थी। उनका कोई बच्चा भी नहीं था और हर वक्त वह गुमसुम सी रहने लगी थी। अपने ही कमरे में बंद रहती थी और रोती रहती थी। उस वक्त हमें समझ नहीं आया कि वह डिप्रेशन में है और कुछ महीने के अंदर उसने भी अपनी जान ले ली। मैंने अपनी चाची को भी खो दिया था। उसके कुछ सालों के अंदर मेरे पापा की भी मौत हो गई। अब बस परिवार के नाम पर मेरे भैया और माँ रह गए थे। लोग कहते हैं फौजी होना बहुत ही गर्व की बात है, पर फौजी के परिवार वालों को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और अब मेरी माँ को भी इन मुश्किलों का सामना करना था। माँ भी बिल्कुल गुमसुम सी रहने लगी थी। घर का सारा काम मैं और मेरे भैया मिलकर के ही किया करते थे और माँ ना जाने किस दुनिया में खो गई थी। और एक दिन कुएं में कूदकर उसने अपनी जान दे दी। तब से ही मैंने ठान लिया था इस गांव की औरतों का दुख और तकलीफ मैं दूर करूंगा ताकि डिप्रेशन में आकर किसी और औरत की मौत ना हो। मैंने अपनी माँ और चाची को तो खो दिया, पर भाभी मैं आपको नहीं खोना चाहता। यह कहकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया, जैसे मुझे भी घी और मोमबत्ती की रस्म के जरिए काबू में कर लिया। मैं खुद पर से काबू खो बैठी थी। अब जब भी मेरे पति दूर रहते तो मैं अपने देवर के साथ खुश रहने लगी थी, लेकिन जब मेरे पति छुट्टी में घर आते तो मैं उनके साथ वक्त गुजारती थी। मुझे पता है कि मैं जो भी करती हूँ गलत करती हूँ, पर अपने आप को खुश करने से नहीं रोक पाती। हर औरत को खुश रहने का हक है। मैंने अपनी खुशी इस तरीके से ढूंढ ली थी जैसे गांव की बाकी औरतों ने ढूंढा था। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। Thank you.